नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज का वीडियो फोर ड्रम के ऊपर है। फोर ड्रम सिप्ला कंपनी का एक क्रीम आता है। इसके अंदर जो कंटेन है वो देखिए, ये कंटेन है यहाँ पर क्लोबेटासोल प्रोपिनेट, नियोमाइसिन मिकोनाजोल और क्लोरहेक्सिडाइन ग्लूकोनेट। तो मोटा मोटी ये जो है दांत, खाज, खुजली, एलर्जी, सोराइसिस, स्किन पे जो इन्फेक्शन होते हैं उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल होता है। आ, लेकिन इसके इस्तेमाल से पहले आपको डॉक्टर की विशेष परमिशन की ज़रूरत होती है, क्योंकि यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है schedule H drug. Schedule H drug की जो दवाइयाँ होती हैं, लाल पट्टी का मतलब भी आप समझ रहे होंगे कि कुछ न कुछ बात है। तो बात यही है कि बिना डॉक्टर की परमिशन के आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। देखिए, त्वचा पर जैसे लालपन हो, खुजली हो, एलर्जी हो, सोराइसिस की समस्या हो और त्वचा पर इस तरह की स्थिति हो गई हो कि मेलास्मा, झाइयाँ जैसे काले धब्बे जिसको हम बोलते हैं, स्किन जो है वो सिकुड़ रही हो, तो ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पिंपल्स वगैरह, उस पर आप ये क्रीम अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, इसमें क्लोबेटासोल प्रोपिनेट होता है जो कि स्टेरॉयड होता है। आ, तुरंत रिजल्ट आता है इसका। स्टेरॉयड वाली दवाइयों का इस्तेमाल जो है वो काफ़ी सोच समझ कर करना चाहिए, डॉक्टर की विशेष परमिशन के बाद करना चाहिए। तो स्टेरॉयड है, तुरंत लालपन जो त्वचा पर है, खुजली, एलर्जी की स्थिति है, अगले ही दिन ठीक हो जाता है। उसके बाद इसमें होता है नियोमाइसिन। अब नियोमाइसिन एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है, मतलब बैक्टीरिया का ग्रोथ जब स्किन पर होता है, इसके कारण जब स्किन पर कोई समस्या होती है तो नियोमाइसिन जो है वो बैक्टीरिया के ग्रोथ को ख़त्म कर देता है। उसके बाद मिकोनाजोल होता है। मिकोनाजोल जो है वो एंटी फंगल है। यदि स्किन पर फंगल के कारण इन्फेक्शन होता है तो उस कंडीशन में मिकोनाजोल जो है वो काफ़ी कारगर सिद्ध होता है। अब देखिए, नियोमाइसिन हो गया एंटीबैक्टीरियल, मिकोनाजोल हो गया एंटी फंगल, दोनों मिलके खुजली एलर्जी की जो स्थिति त्वचा पर है, लालपन है, सूजन है, उसको ठीक करते हैं। अब इसमें क्लोर हेक्साडाइन ग्लूकोनेट जो है वो एंटीसेप्टिक है। एंटीसेप्टिक भी यही रहता है कि जो भी जर्म्स वगैरह हैं या त्वचा पर डेवलप हो रहे हैं तो उसको ये ख़त्म करने का काम करता है। तो मोटा मोटी फोरडर्म जो ट्यूब आप सिप्ला कंपनी का देख रहे हैं 10 ग्राम का, यहाँ पर वो खुजली, एलर्जी, सोराइसिस, त्वचा पर इन्फेक्शन, मुहासे वगैरह उसके लिए काम आता है। और इसका इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आप जो जगह है उसको अच्छे से वॉश कर लें, उसको सुखा लें। अब फिर इसकी पतली लेयर जो है वो संबंधित जगह पर आप लगाएंगे, शाम के समय लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा और 2 या 3 दिन के अंदर इसका रिज़ल्ट आ जाता है। इसको जैसे ही रिज़ल्ट आ जाए, मतलब इन्फेक्शन दूर हो जाए, ख़त्म हो जाए तो इसका इस्तेमाल जो है वो धीरे से बंद करने देना चाहिए, क्योंकि इसकी आदत यदि पड़ जाती है तो ये यकीन मानिए कि इसके नुकसान भी शुरू हो जाते हैं, त्वचा पतली हो जाती है और त्वचा में आमतौर पर रोगों से लड़ने की क्षमता होती है, बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता होती है, फंगस से लड़ने की क्षमता होती है। पर हम जैसे ये क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो इसके कारण जो है त्वचा की जो क्षमता है वो प्रभावित होती है। तो बस आप शुरुआती दौर के हिसाब से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही इसका असर आ जाए आपको लंबे समय तक इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि स्टीरॉयड बेस्ड क्रीम होती है, तुरंत आराम तो मिल जाता है लेकिन बाद में जो परेशानी होती है उसके बारे में आप कल्पना भी नहीं कर सकते। डर्मेटोलॉजिस्ट को आपको दिखाना पड़ेगा और बहुत सी बातें शुरू हो जाएंगी। तो इसका इस्तेमाल तो हो सकता है डॉक्टर की पसंद के बाद, लेकिन लंबे समय तक इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। एमआरपी हम समझ लेते हैं कितनी एमआरपी है। एमआरपी तो खैर इसकी बहुत ज़्यादा है, बहुत आसानी से कम कीमत में मिल जाती है। एक सौ सात रुपये एम आर पी है, मई पच्चीस एक्सपायरी है और सिप्ला कंपनी इसको बनाती है। उसके बाद हम बताएं आपको कि ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि स्टोर कूल प्लेस, मतलब गर्म जगह पर ना रखें, नहीं तो क्रीम क्या होती है कि वो लिक्विड का रूप धारण कर लेती है और क्रीम ख़राब हो जाती है। ठंडी जगह पर रखना चाहिए, बच्चों की पहुंच से दूर रखिए और अंडर मेडिकल सुपरविजन। वही बात है कि डॉक्टर फिजिशियन जब बोले तभी इस क्रीम को आपको लगाना चाहिए। अब इस क्रीम में एक चीज़ और आती है कि इसे दस साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि उनकी त्वचा बड़ी नाजुक होती है। थोड़ा सा ही जैसे घरेलू उपचार करके जो खुजली एलर्जी उनकी है उसमें ठीक करेंगे तो आप फ़ायदेमंद फ़ायदे की स्थिति में रहेंगे। तो ये फोरडर्म ट्यूब के ऊपर, FourDerm Cream के ऊपर ये वीडियो था। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जो घंटी का बटन है उसको भी आप दबाएंगे तो जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। उम्मीद की वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगा तो एक लाइक, सब्सक्राइब। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।